हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीआई के सीबीटी एग्जाम पेपर 2022 के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि आईटीआई का एग्जाम 8 अगस्त से लेकर 30 अगस्त के बीच में चल रहा है। तो इसमें जो पेपर पूछे जा रहे हैं वो मैक्सिमम पेपर में जो क्वेश्चन है रिपीट हो रहा है प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर से। जो आपके 2021 में सीबीटी एग्जाम हुए हैं उनमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन जो कि मैच कर रहे हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम जो कि पाँच फरवरी दो हज़ार इक्कीस को जो सीबीटी एग्जाम पेपर हुआ है electrician 2nd year का, उसे डिटेल में हम जो कि स्टेप बाय स्टेप एक एक क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस पेपर का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे Telegram Group से आप इसे जो कि डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपके सामने जो कि ये पाँच फरवरी 2021 का पेपर जो कि है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, ये electrician का 2nd year का पेपर है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपके ऑल इंडिया टेस्टेड 2020 कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी का ये पेपर है। और चलिए इस पेपर को हम डिटेल में जो कि आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और इसका जो कि वीडियो सॉल्यूशन देखने वाले हैं। इसमें जो कि आपका पहला क्वेश्चन है वो है आपका, देख सकते हैं, what is the name of DC generator. इस डीसी जनरेटर का नाम क्या है? तो यहाँ पे जो डीसी जनरेटर का नाम है ये differential long shunt compound generator है। तो ये आपका यहाँ पे differential long shunt compound generator है। इसमें देखिए शॉर्ट शंट कब होता है, जब इसको जो कि यहाँ से ये ऐसे टच हो जाता है तो ये आपका यहाँ से हो जाता है शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन को लेते हैं। अगर वीडियो देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो चाहें तो इसे आप लाइक भी कर सकते हैं। चलिए हम अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर टू जो है आपका, जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो ये देखिए सिंपली इसका जो होगा फ्लेमिंग राइट हैंड रूल होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही है। इसे हम एक ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। जैसे कि जैसे हम कोई जनरेटर स्टार्ट करने जाते हैं तो उसको हम जा कर के दाएँ हाथ से ही स्टार्ट करते हैं, न कि उसे हम जो कि बाएँ हाथ से स्टार्ट करते हैं। इसलिए हम जनरेटर को दाएँ हाथ से स्टार्ट करते हैं। तो इससे हम याद रखेंगे जनरेटर में दाएँ हाथ का नियम जो कि यूज होता है, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम जनरेटर में यूज होता है। इसे हम इस ट्रिक से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, आर्मेचर वाइंडिंग प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो देखिए आर्मेचर वाइंडिंग का जो रेजिस्टेंस नापने के लिए केल्विन ब्रिज का उपयोग करते हैं। इसका ऑप्शन डी सही है। मेगर से इंसुलेशन मापते हैं और देखिए यहाँ पे मल्टीमीटर से जो कि हम करंट वोल्टेज नापते हैं, है ना, करंट सी वी आई आर नापते हैं, करंट वोल्टेज और रेजिस्टेंस तीनों ही चीज़ों को हम जो कि यहाँ से मल्टीमीटर से नापते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबका अलग अलग यूज है, आपको ऑप्शन डी याद रखना है। तो चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन को लेते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर चार है हम यहाँ, हमारा यहाँ पे देख सकते हैं कि यदि कॉइल पिच पोल पिच से कम है तो वाइंडिंग का नाम क्या होगा? तो यदि कॉइल पिच पोल पिच से कम है तो वहाँ पे शॉर्ट कॉर्डेड वाइंडिंग होता है। यहाँ पे जो कि आपका ऑप्शन डी बिल्कुल सही रहने वाला है। यदि कॉइल पिच ऐसे पूछता है यहाँ पे कि यदि कॉइल पिच पोल पिच से अधिक है तो वहाँ पे हो जाएगा, हो जाता है आपका लॉन्ग कॉर्डेड वाइंडिंग, सी रहता है ऑप्शन वहाँ पे सही आपका। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है, डीसी मोटर में करंट की दिशा किस नियम से निर्धारित की जाती है? तो देखिए डीसी मोटर में करंट की दिशा के लिए यहाँ पे देखिए option D Fleming right hand rule सही माना है।
अगर रहता है यहाँ पे कि जैसे कि डीसी जनरेटर के लिए है तो उस केस में आपका जो कि फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल सही रहता है। जैसे आपका अगर क्वेश्चन इस तरीके से पूछता कि डीसी मोटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे। अगर ऐसे रहता है यहाँ पे जनरेटर के जहाँ पे मोटर रहता है तो फ्लेमिंग का हम जो कि यहाँ पे बाएं हाथ का नियम सही करते हैं, लेकिन देखिए यहाँ क्वेश्चन कुछ और ही पूछा है। यहाँ पे आपसे पूछा है डीसी मोटर में करंट की दिशा किस नियम से निर्धारित होती है, तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है शॉर्ट और ओपन सर्किट के लिए आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए यहाँ पे जो कि आपका एक्सटर्नल ग्राउलर का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन सी आपका सही है। अगला क्वेश्चन हमारा है सातवां नंबर, कौन सी कुचालक सामग्री श्रेणी बी के कुचालक है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो कि सी सही है आपका, फाइबर ग्लास जो कि श्रेणी बी टाइप का आपका कुचालक है। देखिए अगला क्वेश्चन है थ्री फेज प्रेरण मोटर में किस गति को तुल्यकालिक गति कहा गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सही है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड स्पीड जो होता है उसी को हम जो कि यहाँ पे तुल्यकालिक गति कहते हैं। नौवां क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, फुल लोड पर ten H P three phase induction motor को चलाने के लिए फ्यूज दर क्या होना चाहिए। तो जितने भी एचपी का मोटर होगा उसका जो कि हम ढाई गुना टू पॉइंट फाइव से उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे टेन एचपी का है तो टेन मल्टीप्लाई आपका हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, तो ये आपका यहाँ पर ऑप्शन आएगा आपका आंसर, राइट आंसर सी है यहाँ पे पच्चीस एम्पियर होगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है छः पोल स्टेटर मोटर की इलेक्ट्रिकल डिग्री क्या होगी। तो एक पोल इलेक्ट्रिकल डिग्री जो होता है यहाँ पे आपका एक हज़ार जो कि एक सौ अस्सी होता है। एक पोल इलेक्ट्रिकल डिग्री जो होता है एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होता है। तो यहाँ पे छः पोल के लिए पूछा है तो एक सौ अस्सी इंटू छः कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा एक हज़ार अस्सी डिग्री और यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। चलिए हम अपना अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपका कि थ्री फेज छत्तीस स्लॉट बारह coils four pole stator winding के लिए स्लॉट के संबंध में कला विस्थापन की गणना कीजिए। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर देख सकते हैं आपका छः स्लॉट है, क्योंकि इसका डिटेल सॉल्यूशन हम अपने अगले वीडियो में बनाए हुए हैं, चाहे तो उसको उस वीडियो को आप देख सकते हैं। यहाँ पे इतना टाइम नहीं कि इसको जो कि आपको स्टेप बाय स्टेप जो कि सॉल्व कराया जाए। यहाँ पे अभी आपका एग्जाम चल रहा है तो अभी आपको जो कि क्वेश्चन के आंसर को रट लेना है अगर आप एग्जाम पास करना चाहते हैं तो। आप डिटेल में पढ़ने के लिए आपको एक साल का टाइम था, अगर आपने एक साल में नहीं पढ़ा है तो आप अपना टाइम वेस्ट किए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह, एसी सिंगल फेज मोटर का क्या प्रकार है। तो यहाँ पे देखिए एसी सिंगल फेज मोटर का टाइप पूछा है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी है capacitor start induction run motor, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी बिल्कुल ही सही है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर तेरह है, वाउंड रोटर के साथ कौन सी एकल कला मोटर फिट है, मतलब which single phase motor is fitted with wound motor, wound rotor. Wound rotor के साथ अब रिपल्सन मोटर, यहाँ पे ऑप्शन ए को सही माना है, तो इसलिए आपको यहाँ पे जो कि ऑप्शन ए ही यहाँ पे सही रखना है। चलिए हम अपना चौदह नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन है, what is the working principle of single phase induction motor. तो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर हमारा यहाँ पे जो कि लेंज लॉ पे वर्क करता है, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही है। देखिए अगला क्वेश्चन है, which is the application of universal motor. Universal motor का एप्लीकेशन क्या है? तो यहाँ पे हमारा यूनिवर्सल मोटर फूड मिक्सर के रूप में यूज होता है। जो भी हमारा मिक्सी मशीन होता है घर पे, वहाँ पे जो कि यूनिवर्सल मोटर का यूज होता है। हमारा हेयर ड्रायर में यूनिवर्सल मोटर यूज होता है और जो हमारा ट्रिमर रहता है वहाँ पे भी जो कि यूनिवर्सल मोटर का ही यूज किया जाता है। देखिए अगला क्वेश्चन है, अल्टरनेटर को कैसे रेटेड किया जाता है? अल्टरनेटर की रेटिंग हमेशा जो कि केवीए में होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका सही है। और अगर यहाँ पे पूछता आपका ट्रांसफार्मर, तो ट्रांसफार्मर की जो रेटिंग होती है वो एमवीए में होती है, है ना। तो ऐसे सबका रेटिंग जो कि अलग अलग होता है। चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन को लेते हैं। घूर्णन क्षेत्र प्रकार अल्टरनेटर का उपयोग करने का फ़ायदा क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है आपका, two slip ring only required irrespective of number of phase. यहाँ पे दो स्लिप रिंग की ज़रूरत पड़ती है, यही इसका जो कि आपका एडवांटेज है। यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही है। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है। आप देख सकते हैं, what is the function of the part marked as X of the rotary converter. तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही है, collect the delivered direct current, DC current को जो कि कलेक्ट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन डी सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जो इन्वर्टर और कन्वर्टर दोनों के रूप में कार्य करता है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी है सिंक्रोनस कन्वर्टर। तो ये देखिए नया क्वेश्चन है, इसको जो कि आपको अच्छे से लर्न करना है और ये जो कि आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये देखिए जो इन्वर्टर और कन्वर्टर दोनों के रूप में कार्य करता है उसको हम सिंक्रोनस कन्वर्टर कहते हैं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही है। तो इसीलिए देखिए कई पेपर सेट को लगाने से यही फ़ायदा होता है कि आपके आपको जो कि काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन भी मिल जाते हैं और कुछ इस तरीके के नए क्वेश्चन भी आपको मिल जाते हैं, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा है। तो चलिए हम अपना जो कि अगला क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 20 है, मोटर जनरेटर सेट का लाभ क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है कि आपका बिल्कुल सही है। इससे हम क्या कि होता है कि मोटर जनरेटर सेट, सेट से हम जो कि डीसी के डीसी आउटपुट वोल्टेज को हम आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही। एम्पलीफायर का नाम क्या है? तो ये देखिए class B push pull amplifier है। तो इसे आपको जो कि याद करना है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बार ये क्वेश्चन जो कि रिपीट हुआ है। हम अगला क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ बढ़ते हैं। Which is the passive component. यहाँ पूछा है पैसिव कंपोनेंट क्या है। तो देखिए पैसिव कंपोनेंट को याद करने के लिए हम यहाँ पे जो कि आपको एक ट्रिक बता देते हैं, उस ट्रिक से आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। पैसिव कंपोनेंट जो होते हैं आर एल सी, इससे आप याद रखेंगे पैसिव कंपोनेंट को, जिससे कि आपको लाइफ में कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। आर से आपका हो गया रेजिस्टेंस और एल से हो गया आपका इंडक्टर और सी से हो गया आपका कैपेसिटर। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे जो कि कैपेसिटर सी आ रहा है ऑप्शन में आर एल सी में, तो इस तरह से आर एल सी क्या है कि पैसिव डिवाइस है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which letter indicate the compound material cadmium sulphide.
तो कैडमियम सल्फाइड को कौन जो कि इंडिकेट करता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन डी आपका आर है, तो इसलिए आपका ऑप्शन डी सही है। यहाँ पे कंट्रोल पैनल वायरिंग में वायरिंग एसेसरी का नाम क्या है? तो ये देखिए डीन रेल है, ये ऑप्शन ए आपका सही है। काफ़ी ज़्यादा बार ये रिपीटेड हुआ है क्वेश्चन, तो इसे आपको जो कि अच्छे से याद रखना है, क्योंकि देखिए फिगर वाले क्वेश्चन भी लगभग 4 से 5 फिगर के क्वेश्चन आपके ज़रूर आते हैं एग्जाम में। और यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है, कंट्रोल पैनल वायरिंग में प्रयुक्त गौड़ का क्या नाम है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी ग्रोमेट ये आपका सही है। ये भी काफ़ी ज़्यादा बार जो कि रिपीट हुआ है क्वेश्चन, यहाँ पे ग्रोमेट आपका सही है। चलिए हम अगला क्वेश्चन नंबर 26 को लेते हैं। 26 नंबर है, पैनल बोर्ड असेंबली में किस उपकरण से बचा जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सेंसर से बचा जाता है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, what is electric drive? Electric drive क्या है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही है। इलेक्ट्रिक ड्राइव के लिए ये होता है मोटर को नियंत्रित करने के लिए एक विद्युत यांत्रिक उपकरण ही आपका जो कि इलेक्ट्रिक ड्राइव कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 28 है, डीसी ड्राइव में बीओपी का फुल फॉर्म पूछा है। तो बेसिक ऑपरेशनल पैनल बीओपी होता है। ये फुल फॉर्म काफ़ी ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, तो इसे आपको जो कि अच्छे से याद करना है। बेसिक ऑपरेशनल पैनल कहते हैं बीओपी को। हमारा अगला क्वेश्चन नंबर 29 है, ऑपरेशन के मोड के अनुसार किस ड्राइव को वर्गीकृत किया गया है? तो कंटिन्यूअस ड्यूटी ड्राइव, यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही है। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 30 आपका देखिए, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 30 को भी आपको अच्छे से याद रखना है। 240 वोल्ट दिया है आपका मिनिमम वोल्टेज, तो उसमें पूछ, पूछ रहा है कि अनुमत एकलशील कार्यशील वोल्टेज क्या होगा? तो इसमें प्लस माइनस छः परसेंट का वेरिएशन होता है। तो यहाँ पे 240 वोल्ट में प्लस माइनस छः निकालेंगे तो आपका 12 वोल्ट आएगा। तो 228 वोल्ट, 240 माइनस बारह करेंगे आप, तो यहाँ पे आपका 228 वोल्ट आंसर आएगा। 240 माइनस दो सौ बारह, यहाँ पे आपका 228 वोल्ट ऑप्शन सी सही है। और यहाँ पे जो वेरिएशन होता है प्लस माइनस छः परसेंट का आपका जो कि वेरिएशन होता है, इस फार्मूले को आपको जो कि याद रखना है। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन हमारे यहाँ पे है, किस शब्द से तात्पर्य है कि किसी पदार्थ का द्रव्यमान इलेक्ट्रोलाइट से एक कूलाम विद्युत द्वारा मुक्त होता है? तो ऑप्शन डी है आपका इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, ये जो कि आपका जो कि सही ऑप्शन है। चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 32। यहाँ पे 32 नंबर क्वेश्चन है आपका, यूपीएस का फुल फॉर्म क्या है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, यूपीएस का फुल फॉर्म आपका ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। हम अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 को लेते हैं। Which is the application of automatic stepped voltage stabiliser? स्वचालित स्टेप्ड वोल्टेज स्टेबलाइजर का प्रयोग क्या होता है? तो यहाँ पे टेलीविज़न में इसका यूज करते हैं, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 34 यहाँ पे देख सकते हैं, 34 नंबर क्वेश्चन है, गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन सा है? गैर पारंपरिक में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑप्शन ए लिया है वाइंड, क्योंकि देखिए जो हमारा जल गैर पारंपरिक का यहाँ पे हम सबसे पहले मतलब समझेंगे कि गैर पारंपरिक मतलब कि जो ऊर्जा कभी खत्म ना हो। तो देखिए जो पानी से हम बनाएंगे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट, वो भी कभी न कभी पानी अगर उपलब्ध नहीं है तो हमारा वो जो कि नहीं बन सकता। और स्टीम देखिए, कभी न कभी इसको स्टीम जनरेट करने के लिए हम कोयला यूज़ करते हैं और जब हमारा कोयला ख़त्म होगा तो हमारा स्टीम हम जनरेट नहीं कर पाएंगे। और डीजल में भी देखिए सेम वही कंडीशन है कि जब हमारा डीजल ख़त्म होगा तो हम जो कि अपना जो आपका जो एनर्जी का प्रोडक्शन है, हम एनर्जी प्रोडक्शन ईजिली नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके से तीनों ये ऑप्शन सही नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो कि ए आपका सही है। और हम हवा, जो हवा है और जो सोलर है, सूर्य से जो ऊर्जा है वो हम कंटिन्यूअस बहुत ही लंबे टाइम तक हम सूर्य, पानी और सूर्य और हवा से बिजली बना सकते हैं। तो वाइंड एनर्जी हुआ, हमारा सोलर एनर्जी हुआ, ये कभी ना ख़त्म होने वाले जो कि ऊर्जा स्रोत हैं, जिन्हें हम कहते हैं गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस है आपका, ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत कौन सा है? तो ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत आप सभी जानते हैं कि सूर्य है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, आई नियमों के अनुसार मध्यम वोल्टेज घरेलू इंस्टॉलेशन में किन्हीं दो चालकों के बीच इंसुलेशन प्रतिरोध क्या है? तो ऑप्शन बी है मोर देन वन मेगा ओम, तो एक मेगा ओम से जो कि अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है हमारा यहाँ पे, what is the name of the insulator, इस इंसुलेटर का नाम क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी से देख सकते हैं हम, सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर, तो इसलिए हमारा यहाँ पे ऑप्शन डी सही होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, वाइंडिंग वायर गैप को बहुत पास रखने और पिन इंसुलेटर में बहुत टाइट होने का क्या कारण है? तो देखिए कहीं भी हम इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट के कनेक्शन को लूज नहीं छोड़ते हैं। अगर लूज हम छोड़ेंगे तो वहाँ पे क्या होगा कि स्पार्किंग होगा। तो उस स्पार्किंग से बचने के लिए ही कभी भी हम इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्टों को दो कॉन्टैक्टों के बीच में जो कि टाइटनेस बहुत अच्छी करते हैं। अगर लूज रहेगा कनेक्शन थोड़ा भी तो वहाँ पे स्पार्किंग होगा। तो यहाँ पे है अवॉइड स्पार्किंग, स्पार्किंग से बचने के लिए। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, सर्किट ब्रेकर के टूटने की क्षमता का मूल्यांकन कैसे किया जाता है? तो सर्किट ब्रेकर का यहाँ पे आपको जो कि एम वी ए में होगा, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही है। तो यहाँ पे ट्रांसफार्मर का भी एम वी ए में होता है और सर्किट ब्रेकर का भी आपका यहाँ पे एम वी ए में होता है रेटिंग। हमारा ट्रेड थ्योरी का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चालीस, सर्किट ब्रेकर का नाम क्या है? यहाँ पे इस सर्किट ब्रेकर का नाम पूछा हुआ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो सर्किट ब्रेकर है ये एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सही है। ऑयल सर्किट ब्रेकर रहता है तो आपका ऑयल में डूबा रहता है, वैक्यूम सर्किट ब्रेकर अलग होता है और एयर ब्रेक सर्किट ब्रेकर अलग होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका जो है कि सही है, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बढ़ा देता है। चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें, जिनका एग्जाम अभी जो कि होने वाला है सी बी टी एग्जाम। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की एक और क्लास के साथ।